मर गया इन्हें चोट लगी है सहता तो करनी चाहिए बीतर आने तो ना आप सुता कल वो जोगी बाबा को तो बीतर आने दिया था ना अब ये भोले भाले बुड़े बाबा मेरे माईके की ओर से आये है तो बड़ी समस्या हो रही आपको कोई बात ने पिटिया समस्या है तो रही आजाए रुख जा बाबा जब तक आपका स्वास ठीक ना हो जातो है कहीं न जारो आप बीतर आजे यार जो बैच जी को लेके आओ उले काओ सिगरता करे जो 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 आओ बाबा भगवान तुमारा भणा करे बिटिया सदा सुखी रहो बोला चाचा सबसे कड़वी ओशिती दिलवाना इन है तू प्रभू प्रभू मर गया लिया जैसे बैच जी ने उस्ती दे देते है आप इनके लिए बैल गाड़ी मंगवा लीजी लगता है एक बार फिर से अपनी सूख्ष बुद्धी का प्रेयोग करना पड़ेगा मुझे फिर नया ढोंग करेंगे ढोंगी महराज मुझे तो कोई आप चूटी चोट ना दिखाई दे रही है अरे भीतर की चोट है बाहर से कैसे निखेगी पर कई चिन तो होना चाहिए ना चिन नहीं दिखायी दे रहा अरे तुम्हारी विद्या पून भी हुई है या भी शीक्षा-दीक्षा चल ही रही है भीतर की चोट का चिन भीतर होगा या बाहर होगा मुझे देखू मैं पीडा से करा रहा हूँ मुझसे तो हिला भी नहीं जा रहा तब तो जब तक पीडा पूरी तरह से ठीक ना हो जाती नित्य जाज करनी पड़ेगी हाँ यही पर चाहिए था वेड़ जी रुखने का बहाना आप चिंता मती करो मेरे पास एक राम बान उस्दी है जो चुटकी बजाते ही सारी पीडा दूर कर देगी यह लीजे दुपहर को भोजन के बाद इने दे देना राम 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 वो बालक कहां है जिसके बारे में महराज कंस ने बताया था मैं पासी के अथितिग्रह में इनके रहने को परबंद करके आता हूँ अरे श्रीमान सुनिये अरे सुनिये तो सही अरे हमसे तो तिलवर हिला नहीं जाना पास के अथितिग्रह तक कैसे जाएंगे हम डया करके मुझे घर के किसी कोने में पड़ा रहने दो मैं आप लोगों पर बोज नहीं बनना चाहता हूँ आई अरे बोज की कोई बात ही नहीं महराज अरे नहीं नहीं मितिया मैं तुम्हारे माय केसे हूँ इसलिए मुझ पर किसी तरह की विशेश क्रपा करने के आवसकता नहीं जैसे ही मेरा दर्द कुछ कम होगा जैसे बन पड़ेगा मैं यहां से चला जाओंगा ना बाबा कहीं जाने के आवसकता ना है आप तो यहीं विश्राम करो मैं आपके लिए गरम गरम खिचड़ी बनाती हूँ और सदी के साथ सुपाच्य होगी खिचड़ी नहीं यशोदा रानी तुम्हारे पुट्र के प्रान चाहिए मुझे यह सुदा जब तक तुम खिचड़ी बना रही हो दल्ला को मैं संभालने तो लाग पर तुम्हें काम करने में समस्या ना हो नहीं अरे इसी कारम तुम बनाओ नहीं चुछूला शमा करना बाबा अगली बारा होंगा आपके पास और ढोंगी महराज आप आप तो प्रतीक्षा ही करो भी इनके बालक तक पहुँचना आसान नहीं लग रहा है किन्तु ये सूक्ष्म बुत्ती श्रीधर हार बानने वालों में से नहीं है इस अवतार का सत्य तो मैं जान कर रहूंगा हुआ है तुझे पतो है तेरी मुईया क्या अतर रही है? अतर थी आये हैं घर पे उनके लिए खिचली बना रही है तेरी मुईया मुईया देखो ढूंगी बाबा क्या हुआ? तुझे भी खानी है खिचली? है? है ना? ना दे सकती लल्ला? तेरा अन्म प्रासन ना हुआ है अभी? है ना? है ना? अब तो इने सीख देनी ही पड़ेगी अब असे मुशक ने कचो गिराओ है अब तो बिल्ली रखनो ही पड़ेगी लल्ला कल सवेरे सवेरे सबसे पहले बंसी बोला से ज़ाड़ो पोचा लगवाऊंगी तेरे आसपास एक भी मुशक ना बटकनो चाहिए खाने को अरे माईया इस मुशक के लिए तो मैं ही पर्याप थूँ पिचिडी तो पगव लल्ला महराज को खिलाए पर वो तो खाने की अवस्था में ही नहीं है माईया बाबा बोला बंसी अरे ये महराज कहा अगये उन्हें भार जाते तो ना देखो भाबी यहीं कहीं होंगे तो देखो महराज महराज बोला तुम बीतर देख लो हम भार देख लेते हैं महराज महराज महराज, महराज, भाबी, यहा हुआ, हाँ, जी क्या होगा, जी बाबा यहां क्या कर रहो थे, लग तो है भाबी, मूर्छित हो गए, अरे तु जल छिल को, बंसी, जल ला, बाबा, छिल को, पानी छिल को, महराज, ओ महराज, आके खोलो, क्या है रीचोट लगी है इतने से जल से नहीं उठेंगे ये अरे अच्छे से जल शुरको हाँ अच्छे से जल शुरको हाँ उड़गे माहराज बाबा अब ठीको बाबा चे क्या होगा गाल पर भी लगो क्या किसने मारा बुझे इसने जो भी हो प्रतिशोद तो अवश्चे लूँगा मैं प्रतिशोद बाद में लेना महराज पहले खड़े तो हो जाओ ठीक से अरे किन्तु यहां तो सब समान नहीं लग रहा है बालक के आसपास ने कोई प्रकाश ने कोई आभा हो नहीं उस ओश्यदी के प्रभाव से मुझे मतिभ्रम हुआ होगा अब कुछ नहीं कर पाऊंगा अब जो कुछ करूंगा कल ओश्यदी का प्रभाव समाफ्त होने के बाद ही करूंगा करूंगा उच्चा मेरो लल्ला, कित्ता सोईगो, कित्ता सोईगो लल्ला, कित्ता सोईगो मेरो लल्ला, उच्चा लल्ला, उच्चा मेरो लुल्ला, कि ऐसे तो देखने में बड़ी भोली भाली है किन्तु जब बालक पर समस्या आती है तो कोई भी माजवाला बन जाती है महराज जी जी नन जी लगता है बैज जी की आसनी का प्रभाव ना पड़ा आप पर है क्या हुआ पीड़ा कमना हुई आपकी इसे ही कहते है जले पर नमक्षी डखना नन क्या हुआ भाईया सब कुछ ठीक है हाँ सब ठीक ही है तनिक हमारे साथ आओ कच्छो आवशक बात करनी है तुझे आते समय आपके लिए और आशदी ले आऊँगो अब सीगरी स्वस्त हो जाएंगे आवशकता तो है इन्हें आशदी की रात को डंडे जो खाए है मुझे भी लल्ला को स्नान करानो है महराज आपको कच्छो आवशकता हो तो बता दो नहीं नहीं बीटिया हमें कुछ नहीं चाहिए हमारा भी ध्यान का समय होता है हम ध्यान में जाते हैं ओम नमो भगवते वासुदेवाई ओम नमो भगवते वासुदेवाई ओम नमो ओम नमो भगवते वासुदेवाई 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 ये मेरी तरफ पास पास खिसक रहा है मईयो, साबधान ओम नमो भगवते वासु देवाई सोचू मत मैया, डंडा उधाओ डंडा बाबा, जो आप वहाँ बैठे थी, आप यहाँ कैसे आगव? ये का चल रहो है? बिटिया, क्या है, जान बूज कर ये सब थोड़ी करता हूँ ये तो मेरी शक्ति का प्रभाव है शक्ति का प्रभाव? हाँ, हाँ, वो क्या है, कि ये, ये ध्यान का उच्च स्तर है जब साधक अपनी कुंडलीनी को जागरत कर लेता है, तो वो ध्यान की ही अवस्था में एक स्थान से दूसरे स्थान तक ब्रह्मन कर सकता है और यही नहीं, एक बार तो ध्यान की अवस्था में, हम इतना दूर निकल गए थे, इतना दूर निकल गए थे, जैसे तुम्हारे गोकुल से मथुरा, हाँ, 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 ओम नमो भगवते वाशु देवाई इतना जूट बोलोगे, तो महिया सच मुच मथुरा ही पहुचा देंगी इन सभी को हमारे नीलमणी और पूतना की घटना के बारे में पता चलो अभी ये सब हमारे लल्ला का दर्सन करना चाते है इनको लगता है कि हमारों लल्ला विसेश है अभाईया कौन सच्चे मन से दर्सन करना है किसके मन में है अपे जुपाइच कैसे पता चलोगा कैसे मिलने तो ये नंजाशे प्रणाम नंदराज नंदराज जी आपके बालक पर नारहान के कीरपा है बस एक बार उसके दर्सन करा दीजए प्रहरी उन्हें मना कियो थो, बार-बार जाने के लिए को, पर ये पूरी रात्री बड़ से यहीं पर्तिक्सा कर रहा है बार-बार कहे जा रहे हैं कि यदी नंजी हमें ये कह दें कि लल्ला के दर्सन ना हो सके, तो हम यहां से चले जाएंगे हमारी पुकार सुन लीजेगो अपने रिस, अब आप ही हमारा अन्ति मासरा है इन में से बहुत से व्यक्तितों ऐसे हैं जिनके अबोध बालको को पूतना का गए भाया, मुझे तो कच्छो समझना आ रहूँ आप भी बदाएं मैं क्या करूँ अब मैं तो यही कहूँगा के के सावदान रहूँ पर यह सभी लोग बहुत आस लेकर आये हैं आपर इन्हें इन्हें निरास मती करूँ जिन्दा मत करनद जब तक एक एफ्यक्ति हमारे लला के दर्शन करके वहां से निकल नहीं चातो मैं प्रहरियों के साथ में खड़ो रहूंगो निगरानी करतो रहूंगो हमें लला के दर्शन करवा दिजिए मैं लला को अकिला छोड़ कर ना झाती अकेला कहा है अशुदा हम है ना इसकी सुरक्षा के लिए जाओ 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 और नहीं तो क्या बस बैठकर निवाला तोड़ेगे तो इन्हें भी अच्छा न लगेगो कुछ तो करें है न महाराच बालक के साथ हा इसे भी मार कर ही जाओंगा ना मैं मान भी जाओं किन्तु मेरे भीतर जो महिया का मन है ना वो ना माने को मुझे छमा करो तुम सब जाओ बेटी यसुदा मैं जब से यहां आया हूँ तब से तुमने मेरी सेवा ऐसे की है जैसे मेरी अपनी बेटी करती तो मुझे भी सेवा का अवसर दो तुम क्या चाहती हूँ मैं तुम्हारे उपकार का पोज लेकर चला जाओ यहां से और जब मेरा अंसमय आये तो तुम्हारा रिंड चुकाए बिना ही प्रांट चाग दूँ मानो तो भला ना मानो तो भला चिन्तु सत्य यही है तुम्हें विश्राम की आवश्रक्ता है माा की उर्जा से ही संतान अपनी शक्ति प्राप्त करती है इसलिए तुम्हे सवस्थ और सदा प्रसन्यचित रहना चाहिए यदि तुम प्रसन्य चित्र होगी, तभी तो तुम्हारी संतान भी स्वस्थ और प्रसन्य चित्र है सकेगी, जाओ पुत्री, जाओ, सुनलिया जशोदा जी, अब नील मानी के लिए आपको चलना ही होगा, जै है इसका ध्यान रखने के लिए, अरे किन्तु बाबा को भोजन को बिए तो परोसनों है होगा, हम स्वेम परोसने लेंगे, तुम जाओ जाओ वीटिया हाँ हाँ, चलिये जशोदाटी चलिये चलिये पुछपल के लिए तो मेरी चिंता छोड़ो महिया और जीवन का आनन लो, तब तक मैं इनको समभालता हूँ लुट्न हुआ कि पुर्णा रुडी भुड़रु भुड़रु सती है कि नतीक असनान अम्या संसार भूल के मौज में मगन हो जाना ऐसा लगता है जैसे जे सब तो मैं भूली गई थी आज कितने दिनों बात वही आनद फिर से अनुभफ करूंगे मैं अई प्रणाम नन भाया, प्रणाम उतन भाया, सब ठीक है, हाँ, आपकी विकलांग बनाने की योजना बहुत अच्छी थी, सारी जानकारी प्राप्त कर ली और किसी को संदेह भी ना हुआ, बहुत अच्छे, क्या समाचार लाए हूँ, इस बार कंस ने गोकुल में किसी विकट को भी जाये, और सबसे बुरी बात तो जे है कि, वो हमसे पहले यहाँ आ चुका है, अब वहीं खड़े रहोगे, क्या धूंगी महाराज? नहीं, अब मैं तेरे निकट आऊँगा, और उस महत पूर्ण कार को पूर्ण करूँगा, जिसके लिए मित्र कंस ने मुझे यहाँ भेजा है, और वो व्यक्ति बहुत दिनों से गोकुल में रह रहो है, जे कौन है, कहां रहतो है, इसका पता ना कर पाया हूँ, कोई तो सुत्र होगो, जिससे उसकी पहचान पतो चल सके, बस इतना पतो है नंदराज, कि उसने कंस के साथ भोजन किया था, उस दिन विसेश व्यंजन बनाने का आदेश मिलो था हमें, तुमने देखो ता उसे, कैसे वस्त्र पहने थे, कैसे संस्त्र हैं उसके पास, कोई कोई शस्त्र तो आवश्य होगा इस घर में भैभीत मतोड होंगी महाराज, अनेक है, कोई भी चुन लो सुक्ष्म बुद्धी को किसी सस्त्र की आवशकता नहीं, तेरे लिए तो मेरे हाथ ही परयाप्त हैं आज सु किते समय बाद एकठा हुए ना, आज आवेगो आनन, अरे देख, तेरे नाम निती, कौन आगया? संक्री मौसी और सुम्मिती लगता है सास पहुं में समझाता हो गो है आज पर अपकी बार जगडा क्यों हुआ था पता नहीं चल संक्री जाजी चाहती है कि इनका लल्ला इनके पल्लों से बंधा रहे और बहु केती है कि इसका पल्लों कम सकती साली थोड़ी ना है तो इसके पल्लों से क्यों ना बंधा रहे इसका पती हां जो सोधा जीजी देखो ना जो मुमें आये बोले जारी है सुलक्षना ए सांत्रों सब उन्हें देखकर लल्ला की समेती आ गई ने में घर में आनंद से होगो कर दो आ कि बात पुरूल लिए पुरूख चरण स्पर्श कर लिए तो अब अब आपको अपने डिव्य स्वरूप के दर्शन दूंगा अरे अरे देख नहीं पाओगे तो मारोगे कैसे आखे खोलने की चेश्टा तो करो कर दो दूप एक काओगे तो है कर दोलने पाओगे तो काक है प्रभू ये ज्ञान का प्रकाश है श्री धार इससे आप सरैव बच्चते ही रहें आपके पास बुद्धी तो है कि तु ग्यान नहीं आप महान रिशी शुक्राचार के मानसिक शिष्ष है अब स्वयम को ग्यान से और दूर मत रखिए अब अपने भीतर के अंदकार को इसमें समा जाने दीजिए कब तक अधर्म की छाया में रहेंगे हम एक पगागे बढ़िए और सोय मनुभव कीजिए क्या अनुचित था और क्या उचित है आपने अधर्म के अंदकार में अनेको दुशकर्म किये हैं अब धर्म के प्रकाश के सामने समर्पन कीजिए प्रभु मैं मूर्ख जब से यहां आया हूँ आपके प्राण लेने का प्रयास कर रहा हूँ और आप मुझे ज़्यान के प्रकाश का आशिरवात दे रहे हैं आपकी लीला प्रमपार है प्रभू आपकी लीला प्रमपार अब आप आत्म ज्यान प्राप्त कर चुके हैं श्रीधर मेरी इच्छा है कि आप इस ज्ञान का प्रयोग समाज के कल्यान के लिए करें स्वस्मे स्वल्पम समाज आय सर्वस्पम अर्थाद अपने लिए केवल आवशक्ता के अनुसार शेश सब समाज के लिए अर्थाद आयाँ अर्थाद आप उड़शक्ता के लिए के लिए समाज के लिए आप आपड़िए आपड़िए आपको किसे मन करो? जब मेरे और उस महाराज के अतिरिक तो यहाँ कोई है ही नहीं, तो तुम बताओ, किसने किया होगा मुझे बंद? तुम ठीक तो है ना लल्ला? आज तक अपने लल्ला को अपने से दूर ना करो मैंने? आज पहली बार आप पर विश्वास करके गोपियों के साथ गई थी आदर से पूछ रही हो महाराज, सक्ते बताओ क्या कर रहे थें आप? आपने सुनी भीया यह सुदा ने क्या कही? क्यों आज पहली बार लल्ला को छोड़कर इस भवन से बाहर गई और जे है गयो यदि उससे पता चलेगो कि यह पाखंडी भवा यहां क्यों आयो है और उसके लल्ला के प्राण संकट में है तो फिर कभी वो इस भवन के बाहर पग न धरेगी मैं समस्तू नन और इसने यदि सुम ही सब मान लियो तो आप दोनों की चिंता उचित है कितनी कठेनाई से महिया पूतना की घटना भूल पाएं थी इत्ता तो मैं समझ गई हूँ जो आप दिखते हूँ वो आप हो ना सत्य बताओ कौन हो आप और आपका उद्देश से क्या था यह क्या बताएंगे मैं बताती हूँ चोरी करने आये थे यह नील मनी की माला चुरा रहे थे मैंने पकड़ लिया तो महाना बनाने लगे आवश यही और अधिक मुल्यवान वस्तुए और आभुशनों को चुराने के लोब में इन्होंने मुझे फीतर बन कर दिया और बाहर पूरा भवन उत्थल पुथल कर दिया यह सत्य क्या रही है सत्य यह है रुक चाहिए श्रीधर मैया को मेरा सत्य मत बताईएगा यह कैसी लीला है प्रभू आपका आदेश है कि मैं सत्य नहीं बोल सकता और आपका दिया सत्यान पाकर अब मैं जूट भी तो नहीं बोल सकता मौन धारन करना हो या स्वर उठाना हो कार्य परिस्थिती के अनुसार ही करना चाहिए वैसे आप यहां चुराने ही तो आये थे मेरे प्रान मौन क्यों हो गए बताओ जिस सत्य है आप चुरे करने आये थे थाइब जढ पास्वाश मौन क्यों हो बृट्रान लजट तो नहें stay लगए झाल यह झाल मौन प्रांव अन्याव अन्याव प्रन यह संकेत है कि अब बादल भी कर जेंगे और वर्षा भी होगी यह सोधा कब तक बात ना करोगी अब तो छमा कर दो रानी भाबी आजाओ रानी भाबी जोतिसी जी कहां से कोई आया था और जिमोई कंठक तहके चलोगा हूँ ते दो नारायन भली करें कंठक किस लिए तुछ पर इत्ते संकत रहे है ना लला इसलिए जोतिसी जी से कहके जयंत्रवाला कंठक मंगवागा तेरे लिए अब किसी और को तो तेरी चिंता है ना बस क्या बतानो है क्या चुपानो है जहीं चिंता रह गई है यह सुधा चिंता मुझे भी तभी तो बताना पारो के हमाई लला पर आने वाले संकतों के पीछे कोई और ना स्वयम कंठ और उनका सत्य आप भी जितना शीगर जान लेंगे उतना ही अच्छा है आपके लिए गोकुल में पल रहे उस बालक के रूप में स्वयम विष्णु धरती बराएंगे स्वामी लगता है रात्री भर नेन नहीं आई है आपको पूतना अमारी गई श्रीधर भी गया केवल इसलिए कि आप देवकी और वसुदेव के समक्ष दुर्बल पड़ गए संतानों के जन्म के लिए आपने उन दोनों को जीवित छोड़ दिया आप से छल करके वो दोनों आनंद में है और आप आप सही से विष्राम तक नहीं कर पा रहे हैं स्वामिक यदि आपके स्थान पर मैं होती ना तो उन दोनों को ऐसा पर ठोर दंद दे थी कि उचित समय पर उचित समय पर अस्ती है पहले मैं उन दोनों के उस मायवी बालक का अवध्ध करूंगा फिर उन दोनों को अपने पैरों के तले कुछ अदूंगा मैं किन्तु जब तक ऐसा नहीं होता तब तक उन्हें जीवेतर रहना होगा पुकि उस शिशु विश्णों के विरुत वह ये दोनों मेरा सुरक्षा कवाच है चिंता करो कंस मामा आपका ध्यान अपने उपर से हटने दूंगा तब ही तो कुछ और सोच पाओगे पुत्र होने का दायत्व मुझे दोनों के प्रतिनिभाना होगा चाहे वो मुझे जन देने वाले माता-पिता हो या मेरा लालन-पालन करने वाले मया और बाबा जो इस समय युद्ध के लिए तयार है कमसिका मुझे बता तो देती जो तिसी से परामर्स ले रही हो मैं ले चलतो तुमें सुन रो है लला इस संसार में सारा अपराद स्क्री का ही होता है बात अपराद की ना है या सोधा मैं बच्छ ये कह रहो हूँ के मुझे अगर ये बात बताई होती तो तनिक आपको भी तो पता चले अपनों से कच्छ चुपाने पर क्यासा लगतो है युद्ध तो घमासान होता जा रहा है इसी कारण बस यदि मैंने कच्छ ना बताया तुमको तो क्या तुम उसका प्रतिसोद लोगी मुझे है नारायन ये क्या कहना चाहते हैं क्या इस्ती कठोर हूँ मैं लल्ला के लिए एक छोटा सा निड़ने ही तो लियो मैंने अपने लल्ला पर क्या इतना भी अधिकारना है मेरा अब क्या हर बात पर अनुमती लेनी पड़ेगी मुझे इससे पहले कि ये आंसुों की वर्षा क्रोट की आंधी में बदल जाए मुझे ही कुछ करना होगा ये सुदा मैं मेरे कहने का अर्थ ये सुदा बात तो सुनो सुनने को बचो क्या है अब आप बस कृपा करके मुझे उन सभी बातों की सूची देदो जिन जिन के लिए मुझे आपसे आग्या लेनी है उठना बेटना खाना पीना सब आपसे पूछकर ही करूंगी अब अरे आप बोलो तो जा हुआ देखो आपने हाँ हाँ सीक्ष लैनो relativity मत बाये मत ऩाल कि घर भी्लाया एन वास बाखत हााााहा हाा प्याल कर्वार दो हमारा लौनाने अपनी पहली कर्वत लेली पहुत सही समय पर ली है, हमारा जगडा भी समाप करवा दियो यह सोधा बाभी तुम दोलों ने छट पर की देरी कर दी अब भी अभी लल्ला ने पहली करवत ली है हाई, शच्ची अब गुला जान की तुम पूरे गोकुल में मिठाई वटो हो गुलके दाजकुमार ने आज पहली करवत ली है हाँ और या सोधा तुम या सोधा तुम या सोधा कौन था भावा कहां गया तुम है कोई तो है यहाँ यह आप क्या कर रहे हैं स्वामी? कोई तो था, किसी ने तो मुझे धक्का दिया है यह संभव नहीं है महाराज इस कक्ष की सुरक्षा इतनी कड़ी है कि एक चीटी भी बिना सुरक्षा जांच के भीतर परवेश नहीं कर सकती किन्तु ऐसा हो सकता है जब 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 विष्णु अपनी माया का प्रियोग करे जब जब झाल झाल